तो नमस्कार दोस्तों स्वागत आपको इन पूने के नए एपिसोड में मेरा नाम है आकाश और आज हम देखने वाले है एक कमर्शियल प्रोजेक्ट जहां पे मैं आपको कमर्शियल शॉप्स दिखाऊंगा ग्राउंट टोर के शॉप्स दिखाऊंगा वो भी एक ऐसे लोकेशन पे जहांपे चार उतरफ से रेशिदेशल प्रोजेक्ट है कुछी ऐसे प्रोजेक्ट है जहांपे कमर्शियल शॉप्स है और जो हिंजेवाडी का सबसे बड़ा सर्कल माना जाता है मेगा पॉलिस सर्कल उस सर्कल से बस तो दोस्तो अगर इस शॉप के साइज की बात करें तो यह है 400 स्क्वेर फिट का शॉप यहाँ पे आपको इसी के अंदर आपको वाश्रूम की सुवीदा मिलती है इसके साथ साथ फ्रेंटेश बहुत ही बड़ा मिलता है आपको यहाँ पे शॉप की अगर हाइट देखी और इसी के सामने ही आप देख सकते हो 80 से लेके 100 फीट की यहाँ पे रोड है यह रोड डायरेक्ट करेक्ट होती है मेगापॉलिस सरकल को यहाँ से सिर्फ 5 मिर की डिस्टर्श मेगापॉलिस सरकल है हिंजे वाड़ी तो आपको पता है यह एक IT हब है काफी बड़ा IT हब है लेकिन यहाँ की जो residential zones है वो भी काफी बड़े है अगर इसी रोड की बात करें तो इस रोड पे कम से कम 5-6 प्रोजेक्ट ऐसे है जो काफी बड़े रैपुटेट बिल्डर के प्रोजेक्ट है और हर एक प्रोजेक्ट में कम से कम 1000-15,000 लोग रहते हैं अगर एक अनुमान लगाये जाए तो यहाँ पे कम से कम 15-20,000 लोग और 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 बी कई सरे प्रोजेक्ट यहाँ पे आ रहे हैं दोस्तो उस कोने से लेके उस कोने तक इस एरिया का सबसे लंबे प्रोजेश वाला यह पूचेक्ट है यहाँ पे काफी सारे शॉप्स तो सोल्ड हो चुके है लेक अबले 4-5 सालों में यह एरिया इन शॉप्स का जो प्राइज है यह डबल करने की पोटेंशल रखता है यहाँ पे हर साल रेसिडेंशल के काफी सारे प्रोजेक्स बनते जा रहे हैं लेकिन कमर्शल और शॉप्स के ऑप्शन काफी कम है यहाँ पे दोस्तो मैंने तो आपने रिसर्च कर लिया है अब बारी है आपकी प्रोजेक्ट के अपोजिट भी काफी सारे रेसिडेंशल प्रोजेक्ट बन रहा है तो यह आप मान के चलिए आगे चलके यह एक हाइस्टीट बनेगा बिजनेस में अगर ऑप्शन हम देखे तो यहाँ पे रेस्टोरेंस मेडिकल अगर आप एक इनवेस्टर हो तो यहाँ पे आपको हाय अमांट आफ रेंट मिलेगा और अगर आप अच्छा कासा यहाँ बिजनेस में मिलेगा जैसे कि हम और आप कही दिनों से कमर्शियल शॉप्स दूण रहे दोस्तों आपको भी पता हम को भी पता मार्केट में यह देर मत करिये क्योंकि options काफी limited है मैं हूँ आपका दोस्त आकाश thank you for watching